हेलो एवरीवन, सबसे पहले इम्पिटस फैमिली की ओर से आप सबको नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। Happy new year to all of you. आज फर्स्ट जनवरी 2021 है। मैं हमेशा ये सेशन थर्टी फर्स्ट दिसंबर को लेता था, पर इस साल फर्स्ट जनवरी को लेने का रीजन है कि मैं चाहता था 2020 पूरी तरह से खत्म हो जाए और हम नए साल में आ जाएं, यानी आज फर्स्ट जनवरी 2021 है। 2020 हर एक का नजरिया बहुत अलग है 2020 को देखने का। कई लोग मानते हैं कि बहुत बेकार साल निकला, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई। ऑब्वियसली ऐसा साल शायद हम ला-, अपनी लाइफ में दोबारा कभी ना देखना चाहेंगे, नो डाउट। पर इस साल ने बहुत सारी चीजें हमें सिखाई भी हैं। जो निकल गया वो निकल गया, पर बहुत कुछ हमें सिखा के गया है। तो हम 2020 से बहुत सारी चीजें सीख सकते हैं। ऑब्वियसली बहुत सारी चीजों की प्रॉब्लम्स हुई हैं, सब कुछ फेस किया, पर यही तो एक तकलीफें हमने देखी हैं अपनी लाइफ में, और इन तकलीफों के साथ भी हम सब लोग अच्छे से जी लिए, निकल गए। यही हमारी लाइफ का सबसे बड़ा अचीवमेंट है। इसलिए मैं बोलूंगा कि 2020 को बैड ईयर की जगह लर्निंग ईयर बोला जाए तो सबसे अच्छा होगा। सबसे पहले सोचिए कि जब मार्च एंड में लॉकडाउन स्टार्ट हुआ, हम पूरी तरह से लॉकडाउन हो गए थे, घर में थे हम। कभी हमने सोचा भी नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है कि सारी मतलब बस, ट्रेन, फ्लाइट सब कुछ बंद, हम घर से दूसरे घर तक नहीं जा सकते। कभी ऐसा समय आएगा, कभी नहीं सोचा था। हर कंडीशन को हमने फेस किया, घर छोटे थे, बड़े थे, पर सबके साथ मिलकर है, एक नया एक्सपीरियंस हुआ। सारी चीजें बंद हो गई, पर लाइफ कभी बंद नहीं होती ना, बिल्कुल वैसे ही हुआ। तो बहुत सारी चीजें सीखी कि ऑड कंडीशन में भी हम आराम से अपनी लाइफ निकाल सकते हैं, टफ से टफ सिचुएशन में भी हम निकाल सकते हैं, मिनिमम रिक्वायरमेंट, मिनिमम चीजों के साथ भी कहां हम कितनी सारी चीजें हर हफ्ते कहीं हम घूम रहे हैं, वीकेंड पे जा रहे हैं, पार्टी हो रही है, अलग अलग अलग, पर उन सब के बिना भी हमने लाइफ निकाली। पेरेंट्स को फाइट करते हुए देखा कि कैसे करना है, ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हुई, बहुत सारे नए नए वेंचर्स चालू हुए और आप देख रहे हैं वो सब भी स्टार्ट हो गए। यानी हर एक इंसान के लिए अलग अलग लर्निंग हो सकती है। एक बात जरूर बोलूंगा जिसका मुझे हमेशा दुख है अंदर से, कि इसमें सबसे ज्यादा जो लॉस हुआ है वो है स्टूडेंट का, क्योंकि धीरे धीरे लॉकडाउन खत्म हुआ। लॉकडाउन खत्म होने के पहले ही धीरे धीरे जो आपके पेरेंट्स में सब, हम सब अपने अपने काम करने लगे, ऑनलाइन काम करने लगे, पर स्टूडेंट ने भी ऑनलाइन पढ़ाई चालू कर दी। पर एक स्टूडेंट को जो मिस हुआ वो हुआ स्कूल कॉलेज का नहीं जाना, और वो अभी तक है। यानी अब सब कुछ अनलॉक हो गया, फिर भी अभी स्कूल और कॉलेज अभी भी ओपन नहीं हुए।
ये एक बहुत बड़ा लॉस स्टूडेंट को हुआ है, क्योंकि जब हम स्कूल या कॉलेज जाते हैं तो डेफिनेटली बहुत सारी चीजें लर्न करते हैं और एक एक रूटीन लाइफ सेट होती है। ये सब हुआ है, पर उम्मीद पूरी है मैं और यही चाहता हूं, यही शुभकामनाओं और यही विश करूंगा कि इस साल हमारे सारे स्कूल कॉलेज खुलें और जैसी नॉर्मल लाइफ स्टूडेंट की होती है वो वापस स्टार्ट हो, क्योंकि स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा ये टाइम टफ था। पेपर होंगे कि नहीं, कितनी सारी चीजें हुई। इनफैक्ट जिन बच्चों का इस साल जो भी एग्जाम दिया उन्होंने, चाहे वो आईआईटी हो, चाहे नीट हो, चाहे एमसीए हो, चाहे nda हो, सब जितने भी बच्चों ने एग्जाम दिया उनके सिलेक्शन के बाद भी उन्होंने अभी तक कॉलेज नहीं देखा। वो कॉलेज वाला फील ही नहीं आ रहा, अभी भी सेशन अगले स्टार्ट हो गए। तो मैं ऐसी उम्मीद करता हूं कि बिल्कुल बहुत जल्दी ये सारी चीजें नॉर्मल हो जाएं। तो स्टूडेंट के टर्म में काफी लॉस हुए, उनकी एक्टिविटीज पे काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शन हुए। तो उम्मीद है कि ये सारी चीजें इस साल खत्म हो जाएंगी। वैक्सीन भी आई गया है, फिर भी हम सबको सेफ रहना है, ध्यान रखना है, क्योंकि वैक्सीन आने के बाद भी हर एक को मिलेगा, इसके लिए काफी समय हमें लगेगा और अभी उसके पूरे हमें रिजल्ट्स भी नहीं पता। तो ऐसे में सबसे इंपॉर्टेंट है कि हम सेफ रहें। तो 2020 ईयर ने हमें बहुत कुछ सिखाया है। आप सब ने अपने अपने तरीके से, अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेटली कुछ ना कुछ सीखा होगा और नई नई चीजें हमारे लाइफ में या डेवलप हुई हैं। तो अब बस इस सेशन के साथ यही कहूंगा कि अब आने वाला साल और बचे हुए जीवन के वो सब साल आपके ऐसे हों जो आप अपने लाइफ में आपने ड्रीम लिया है, जो आपका विजन है वो पूरा हो, उसके लिए आप एफर्ट्स लगाएं। और याद रखिए कि New year पे कुछ नहीं बदलता है, बदलती है एक डेट। हर एक कोई इंसान New year पे एक संकल्प लेता है, कुछ ना कुछ डिसीजन लेता है कि मैं नेक्स्ट ईयर ये करूंगा। मैं आपसे एक ही बात बोलूंगा, संकल्प New year पे नहीं होता। जिस दिन आप संकल्प ले लेंगे उस दिन आपका नया दिन होगा। तो आप अपनी लाइफ का एक प्रॉपर प्लान करिए, डिसीजन लीजिए कि आप अपनी लाइफ को कैसे देखना चाहते हैं और एक्शन लीजिए और मूव कर जाइए। अब तो हम सब इस कंडीशन में भी जीना सीख गए और सब चीजें बढ़ गई। आपको पता है कि इस साल सब 21 में सारे एग्जाम टाइम पे होंगे। आईआईटी की डेट आ गई, नीट हो जाएगा, जितने भी एग्जाम है सब टाइम पे होंगे और अब सब कुछ हो गया। यानी अब हमने अपनी लाइफ को दो तरीके से जीना सीख लिया, एक घर में रह के भी और एक घर के बाहर निकल के भी। ये एक नई चीज हमने सीखी है। हमने घर पे भी रह के पढ़ना सीख लिया और क्लासेस या स्कूल जाके या कोचिंग क्लास जाके भी पढ़ना सीखा है। यानी अब हम हर तरह से मेंटली प्रिपेयर हैं। तो आपने, हमने सबने इतनी टफेस्ट कंडीशन देख ली है कि अब इससे ज्यादा टफ ना कभी हो भगवान करे और ना होगी। हम अब आने वाला समय अच्छा ही देखेंगे। तो not only कि 21, आने वाले जीवन के हर साल आपके बहुत अच्छे होंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ ये सेशन एंड करूंगा। रेगुलर Impetus Gurukul के सेशंस आते रहेंगे। बहुत सारी चीजें अभी जैसे जैसे एग्जाम, जैसे अभी nda का एग्जाम आ गया है तो अब nda के सेशंस स्टार्ट होंगे। आईआईटी जेई का जैसे ही एग्जाम आ चुका है तो उसकी टेस्ट सीरीज ऑलरेडी रन कर रही है। एमसी का भी जैसे ही नोटिफिकेशन आता है उसके भी आपको सेशंस मिलते रहेंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ ये सेशन एंड करूंगा। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, कभी भी घबराइए मत। देखिए, एक मैंने अगर आप ध्यान दें तो एक पोज लिया कि हमने अब छलांग लगा ली, ट्वेंटी ट्वेंटी बहुत लंबा समय था, बहुत अलग तरह की लाइफ जी, पर इस लाइफ के साथ एक चीज समझ में आ गई कि हम, हम दो तरह की लाइफ, यानी सब कुछ जैसे पहले था वैसे भी जी सकते हैं और आज की कंडीशन में भी, यानी अब हमें एक ही बात सोचनी है, वो है आगे बढ़ना, पीछे मुड़ के नहीं देखना। इसलिए थर्टी फर्स्ट दिसंबर को सेशन नहीं लिया। अब बस आप आगे देखिए और ऐसे ही खुश रहिए। All the best, thank you.